इस डिवाइस के बारे में आपको ब्तादूं इस से पहले कुछ चीजे मैं आपको बताना चाहता हूं यह जो परण और गोविल नाइंटीन में कैसे उस्पूल है कैसे हेल्फुल Minnie वह में बताू है जैसा यह Pulse Oximeter जो है वो हमारा SPO2 बताता है SPO2 कहने का मतलब Oxygen Saturation Blood में Oxygen Saturation कितना है वो बताता है मोटा मोटी में बता रहा हूँ कि Blood में Oxygen Saturation कितना है वो बताता है अब मैं इसको थोड़ा सा डीटेल में बताने की कुछ करता हूँ कि सबसे पहले तो यह कि COVID-19 में Coronavirus जो है वो हमारे Lungs पे अटेक करता है तो पहले हम Lungs के बारे में थोड़ा से जाने Lungs का काम है कि हमारे सरीर में जो Blood है उसमें स्वासन क्रिया के द्वारा जो हम Air लेते हैं उसमें Approx 21% Oxygen होता है बाकी CO2 और other gases होते हैं तो उस Air से Oxygen को Separate करके हमारे Blood में Mix करना यह फेफ्रे काम होता है Lungs का काम होता है अब Lungs में Blood कहां से आता है मैं वह बताता हूँ आपको तो जो हमारा दिल है हिर्दय है वह दो तरफ पंपिंग करता है Blood को भेजता है एक तरफ फेफ्रे में ताकि फेफ्रे में Blood जाके Oxygen Mix हो पाए और जो Oxygen Mix हुआ वह बलड है खून है वह भी वापस से फेफ्रे से दिल में आता है हिर्दय में आता है और हिर्दय से हमारे बॉडी में पंपिंग होता है और हमारे different organs में जाता है लेकिन यह जो Blood है हमारा ऐसा नहीं कि पूरे Blood में Oxygen mix होता है Blood में Hemoglobin में होता है एक लगाइध में partieïn सेल है डर दील में होता है जो आप जानते हों हमारे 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 हो जिं bağनेक हका इस जीमोली हम का उपको होता है वह निकार्ण को तो हमारे है वह ण्यूetardment में लेकिंग सब्लांत में आपकर बलड में मिक्स फिर दिल के थरू हिरदय के थरू pumping करके वो different organs जो है body के हमारे वहां तक ले जागा और फिर जब वहां तक oxygen को ले गया और वो different organs से जो oxygen के अलावा CO2 या other gases निकले हैं उसको भी वो carry करके वापस दिल में और दिल से pumping करके आपकी फेफरी तक आता है फिर उसमें oxygen मिलता है यह काम है ही हमोगलोबिन का तो यह pulse oximeter है वो SpO2 बताएगा मतलब की oxygen saturation आपके blood में कितना है तो वो कैसे बताता है तो जो हमोगलोबिन प्रतिसत में और इसमें आपके हिरदय का pulse rate भी बताएगा तो दो चीज़ बताएगा तो SpO2 और हाट भी पल्स रेट आपके हिरदय का तो अप्त्रोबिन के बारे में बाते कर लें उम्मीद करता हूं कि समझ में आया होगा आपको जो मैं कहना चाहरा हूं करोना वाइरस एफेक्ट करता है किसी सरीर पे तो वह लंग्स पर अटैक करता है लंग्स पर जो है वह अपना प्रभाव डालता है तो जिससे लंग्स के जो फंक्शन होते हैं वह थोड़े से कम हो जाते हैं वह इफक्ट होन लगता है तो उस दोरान आपका जो saturation oxygen saturation ब्लड में वह कम हो जाएगा तो इसमें वही है कि अगर इससे आप नापेंगे अगर आपका जो है SPO2 कम हो रहा है ब्लड में oxygen saturation वह कम हो रहा है तो थोरा से यह सोचनी भी सह है चिंता वाली भी सह है तो आपको जल से जल डॉक्टर से मिलना चाहिए तो यह सारे अगर डिवा 19 हुआ है या Corona ने इफेक्ट डाला है तो इन सबसे यह पता चलेगा तो चलिए अब इस डिवाइस के परें बात करें यह डिवाइस जो है यह डॉक्टर ट्रस्ट अंब्रांड का है डॉक्टर ट्रस्ट अंब्रांड का सिगनेचर सीरीज का है पल्स ऑक्सिमीटरी से कहते ह यह देख सकते हैं यह उपर में डॉक्टर ट्रस्ट लिखा हुआ है ठीक है और जैसा कि मैंने अन्बॉक्सिंग वाले वीडियों दिखाया था तो दिखाया था कि इसमें दो सेल मिले था मुझे उसको यहां पीछे यहां इस तरह से लगांगे और सेल कैसे लगाते हूँ आ आपको दिखाता हूँ देखें अन्ब करने पर डॉक्टर ट्रस्ट की ब्रैंडिंग आई और यह देखिए SPO2 और फिर आपके बैटरी का इंडिटेशम की बैटरी कितनी है सेल कितनी है वह दिखा रहा है और यह जो पी आर है यानि पुल्स रेट वह दिखा रहा है अभी स हैंप छह्यां चल्ट को मेगरैस घर सबस्क्रिया शर्ट तो कर सकते हैं जाम सकता है इस बेटन को प्रेशन होँ डरेट संवे मीनू अपनि रका करेंगे तो इसकी मीनू उपेन होगे वो करके दिखाता हूं आपको यह देखे यह मिनू ऊण हुआ जिसमें रिमाइंड सेटप है लिखा हुआ साउंड रिमाइंडर ऑन उफ कर सकते हैं बीब आउफ उन कर सकते हैं इसे जो भी आपको मिनू यूज करना है जो भी फंक्शन करना है वहां पर यह चला जाए तो प्रि dikkas करना है तो उसमें आप हो जाएंगे तो कâte तहूं जा च्रु छाना करेंने इन सब थात्य 0086 ऑए करना का देख सकते क्रस्कियों स at twoYaak 1 देख सकते हैं अगर है अंड्रेट वहा तो हई का आ मनतब अनिकेशन आएगा और लोका है 94 पर ना जाएने को परेशन होल वर crappy में लोका जाऊंगा मैं तो रेक his न कुछ करेना अब थोट त्वेग सकते हैं पर %o2 लिखा हुआ है, बैटरी लिखा हुआ है, पुलस रिखा हुआ है, मैं आपको इसे यूज करके दिखाता हूँ, यह उससे पहले बता दूँ कि यह यूज होकर कैसे, यह देखिए होता कैसे, यह आपको अंदर एक रेड़ कलर का दिख रहा है, जब मैं इसके अंदर अपन डिखाई म दे रहा हो अपको लेकिन ओपर किया है, रिसीवर है, तो जब हम डूग इसके अंदर फिंगर डालते हैं तो कितना, जो पर और वेब्स हैंिर इसके ने मैं और कितना प्र और पर का जो अ सेंसर है, उससे यह पतकर करता है कि कितना आपको और अपको आपको n यह index finger रखनी है और यह देखिए है थोड़ी दर के बाद यह बताया 97 मेरा जो है 97 परसेंटेज और यह दो भूख भी संनाने था संक आपक्रियतो है थे कि यह लेकित इसे इसाइब रखते है यह बद यह आनल sei leveraging और इसे ही इनसे लिचान कि अधेर अब या ठीए बेया दाल जाते हैं या यह ऐसे बीड़ों और यह देखिए 98 है तो 95-100 अगर दोस्तों 95-100 जो हता है वो बेटर रेंज है बट 90-100 है वो जो 90-100 नॉर्मल रेंज है तो अगर 90-100 है आपका SPO2 तो कोई दिकत नहीं है बट अगर उससे कम होता है तो आप डॉक्टर से मिलिए कंसल्ट किजिए और हल्दी रहिए और आसा करता ह हूं कि आप लोग सब हेल्दी और सेफी होंगे इसकी कभी जरूरत ना पड़े डॉक्टर की से मिलने की कभी जरूरत ना पड़े हमें साथ सब कुछ अच्छा हो तो अंदोस्तों उमीद करता हूं कि आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे होंगे मेरे वीडियो अगर पसंद कीजिए तो आज की वीडियो में बस इतना ही नेक्स वीडियो में फिर मिलेंगे थैंक यू फ्रेंड्स